हे दोस्तो, प्रपेर फर एक्जाम में आपका स्वागत है, इस वीडियो में आज मैं आपसे विज्यापन यानि एडवर्टाइजमेंट टॉपिक पर चाचा करूँगी, ये टॉपिक बहुत इंपर्टन टॉपिक है, TZT, PZT, NET सभी एक्जाम्स में विज्यापन से लेकिन थोड़ा लेंदी है, थोड़ा ठीकी भी है, थोड़ा कम इंट्रस्टिंग है, लेकिन कोशिश की है, मैंने थोड़ा इंट्रस्टिंग तरीके से बना कर आपके सामने पेश करनेगी, प्लीज मुझे इसके बारे में फीडबेक जरूर दे, तो स्टार्ट करते हैं व Turn to, that means, किसी की ओर मुड़ना या किसी की ओर आकर्शित होना. और ये हिंदी का विज्यापन शब्द, ये भी दो शब्दों से मिलकर बना है, वी और ग्यापन, जिसके दो अर्थ हमारे सामने आते हैं, एक होता है विज्यापन प्रिक्रिया, that means advertising, दूसरा होता है विज्यापन सामग्री, यानि advertisement, ये advertising होता क्या है, पहला शब्द है विज्यापन प्रिक्रिया, यानि advertising, advertising का अर्थ होता है, योजनाबद तरीके से विज्यापन का निर्मान करना, उसमें जो भी चीज़ें प्रियोग होती हैं, उसका प्रियोग करना और एक योजनाबद तरीके से विज्यापन का निर्मान करना, advertising के अंतर गताता है, दूसरा शब्द आता है हमारा advertisement, advertisement का अर्थ होता है, उस विज्यापन को उपभूगता तक, consumer तक पहुचाना, advertisement के अंतर गताता है, तो ये था हमारा advertising और advertisement का अर्थ, आगे चलते हैं, विज्यापन क्या है, विज्यापन हमें सूचना प्रिदान करता है, वो हमें ये इन्फॉर्म करता है, कि हमें ये चीज़ बाय करनी चाहिए, ये चीज़ नहीं बाय करनी चाहिए, ये चीज़ हमारे लिए useful है, ये चीज विश्व का पहला विज्यापन भारत में निर्मित हुआ था इसके बारे में मुझे एक स्टोरी यह याद आती है और उसी स्टोरी को मैं आपको सुनाती हूँ यह आज से लगबाग 15,000 वर्ष पहले की बात है जब भारतिय व्यापारियों ने रियस्मी वस्त्र बुना था और उस रियस्मी वस्त्र को व्यापार संग के लोगों ने मिलकर MP में जो गौलियर छेतर है वहाँ एक दस्पुर स्थान है उस दस्पुर स्थान का पहले कोई प्रमाण नहीं मिला था यह बात है जब गुप्त काल में दस्पुर में कुमार गुप्त का राज्य था यह तब की बात है जब कुमार गुप्त प्रथम और दुतिय का राज्य हुआ करता था दस्पुर में और उन्होंने दस्पुर एक छोटी सी जगय थी जब दस्पुर में उन्होंने अपना प्रतनीधी रख दिया था जिसका नाम था बंदु वर्मा बंदु वर्मा दस्पुर के प्रतनीधी किआंकि यह राज्यां बहुत बड़े होते थे तो उसमें प्रतनिधी रखरक कर ही राज्या को चलाया जाता था तो दश्पूर का राज्या का प्रतनिधी थे बंधु वर्मा एक्चुली इसके बारे में हमें कैसे पता चला इसके बारे में हमें बंदू वर्मा इनका लेख प्राप्त हुआ था हमें मंद सौर से जब ये खुदाई हुई थी इंडिया में बहुत खुदाई वगएरा बहुत चल रही थी तो मंद सौर में एक लेख प्राप्त हुआ था और उस लेख को लिखा था वत्स भिटने वत्स भिटने उस लेख में लिखा था जितनी भी वहां गटना हुई थी उससे रिलेटेड उन्होंने वो लेख लिखा था वो लेख हमें प्राप्त हुआ था मंद सौर में तो उन्होंने उस लेक में लिखा हुआ था ये कि जब कुमार गुप्त प्रत्थम का जब दश्पुर में प्रतिनी धी था बंदु वर्मा तो वहां दश्पुर के जो तंतु वायों थे तंतु वायों ने मिलकर दश्पुर में एक मंदिर का निर्माण किया था उस मंदिर का नाम था Surya Mandir उस Surya Mandir के निर्मान के बाद जब उस Surya Mandir का निर्मान हो गया था तो उसके 36 साल बाद उसके पुनर द्वार की बात सामने आई थी जब मंदिर का निर्मान कुमार गुप्त प्रथम के शाशनकाल में हुआ था लेकिन जब इसके पुनर्द्वार की निर्मान की बात आई थी जब कुमार गुप्त दुतिय राजा थे तो उन्होंने इस मंदिर के पुनर्द्वार का निर्मान कराया था तो उसी मंदिर में उसी सूर्य मंदिर में भारत के व्यापारियों ने रेस्मी वस्त्र बुन कर लगवा दिया था रेस्मी वस्त्र लगवाया था अपने उस रेस्मी वस्त्र के प्रचार के लिए उस प्रचार की खातिर उन्होंने उस रेस्मी वस्त्र को मंदिर में लगवा सिंदो सब्वेता काल में भी चलाए गए थे जब सिक्कों के ऊपर लिपियां लिखी जाती थी अशो के काल में भी चलाए गए थे जब उनके जो हमें जितने भी हमें उनके वहां मिले हैं उनके लिपी पढ़ने में प्रिंसेप ने उनकी लिपी पढ़ी थी जब हमें सफलता सकती है जिसके अंतरगत मुदृत सब्दों द्वारा विक्री बढ़ाने में help मिलती है उसे हम कहते है विज्ध्यापन एक विज्ध्यापन है वो विज्ध्यापन हाथ से लिखा हुआ विज्ध्यापन वे British संग्राले लंदन में हमें प्राप्त हुआ था, 3000 वर्ष पुराना वो विग्यापन है, जो हाथ से कागज पर लिखा हुआ है, तो ऐसा नहीं है, विग्यापन तो हमें बहुत प्राप्त हुए हैं, लेकिन ये विग्यापन कब हमारे इतिहास में, कब जानकारी इसके बारे में असल हमें प्राप्त जोहिन गुटिनबर्ग ने करत किया था उसके बाद प्रिंटिंग इजी बन गई थी थोड़ी इजी हो गई थी तो ंसके बाद 1470 में फिलियम कैक स्टोन आए थे, कैक स्टोनन ने इंगलिश में पहला विज्ञापन याने अंग्रे जी भाजा में पहला विज्ञापन प्रक इसके बाद 1840 में 1841 के करीब की बात है वालमी पामार आये थे वालमी पामार ने फिलाडेल विया में विज्यापन इजैंसी लगाई थी वालमी पामार जो थे इस्पेस ब्रोकर के रूप में काम करते थे इस्पेस ब्रोकर से मतलब होता है जो पत्र पत्र काओं समाशार पत्र में इस्थान दिलाने का जो काम करता है उसको हम बोलते हैं इस्पेस ब्रोकर तो इस्पेस ब्रोकर के रूप में ये काम करते थे तो उन्होंने एक एजेंसी खोली थी एजेंसी खोली थी विज्यापन की जिससे पहली विज्ञापन एजनसी नाम दिया गया, यह है एजनसी अपने ग्रहकों के लिए और ग्रहकों के द्वारा ही जो उत्पाद निर्मित होते थे, उनको और अपने उन, वो उनको ग्रहक बोलते थे, जो उनसे स्पेस माँगने आते थे, पत्रे-पत्रे काओं में, नियूस पेपर में, कि हमें कोई कॉलम दिला दीजी, जिससे हम विज्ञापन प्रदर्शित कर सकें, प्रकाशित कर सकें, तो इसके लिए वो उनके पास आते थे, तो उन्हें वो प्रकाशित प्रदर्शित करने का कार्य करती थी, प्रकाशित करवाने का कार्य करती थी, त और इस स्पेस बोकर के रूप में सरप्धम किस ने काम किया घुमा फिरा के question पूछ लेते हैं। तो वाल्मी पामार वाल्मी पामार तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि इन विग्यापन का उदेश्य क्या होता है। उप्भोगताओं को consumer को सिख्षित करा सकें विक्रेता की मदद कर सकें या इस जो competition हमारा बहुत जादा समाज में चल गया है इस competition को समाप्त कर उप्भोगता को अपनी और आकर्षित कर सकें व्यापारियों को अपनी और आकर्षित कर सकें और सबसे अधिक बड़ी बात ये है कि ये उत्पादक और उपभोगता दोनों के बीच संबंद बनाना होता है, बहुत अच्छे संबंद बनाना होता है, ये विज्यापन का उदेश होता है, विज्यापन में चार ही तत्वे मेन होते हैं, सबसे पहला होता है वस्तु, उसके पहला विज्यापन था 1470 में जब विदेश में यानि अमेरिका में पहला विज्यापन प्रदर्शित किया गया था 1470 में विलियम कैक्स्टोनन ने उसके बाद जो विज्यापन उसके बाद विज्यापन का हमें कोई खास चर्चा में विज्यापन नहीं आया था लेकिन उसके बार विज्यापन सापताहिक समाचार पत्र में प्रकाशित हुए थे जिसमें कॉफी का विज्यापन प्रकाशित किया था उसके बाद चॉकलेट का आया था 1657 में और उसके एक साल बाद चाय का विज्यापन प्रकाशित किया था 1658 में ऐसा नहीं है विज्यापन उससे पहले स्टार्ट ही नहीं होते उससे पहले भी विज्जापन स्टार्ट हुए थे लेकिन जब ये विज्जापन एजंसी खोल ली थी वालनी पामार ने तो उसके बाद थोड़ा रेस्ट पॉजिशन में आ गए थे थोड़ा सहारा मिल गया था लोगों को विज्जापन अपने प्रकाशित कराने के लिए आगे चलते हैं विज्जापन एजंसी के बारे में advertising, advertisement agency advertisement agency भारत में पहली advertisement agency खोली गए थी 1907 के करीब मुंबई में ये दत्ता राम एंड संस के नाम से खोली गई थी, अब तो भारत में लगभग 8000 से भी जाधा विज्यापन एजेंसी हैं, जैसे कि HTA है, HTA यानि हिंदुस्तान थॉम्सन एसोशियेशन, ये है भारत की पहली विज्यापन एजेंसी है, सबसे पुरानी एजेंसी है, हिंदु अबुस्तान थॉम्सन एसोशियेशन, यानि HTA, इसको शॉर्ट मैं बोल देते हैं, दूसरी विज्यापन एजेंसी आती है, मुद्रा कम्यून्यूकेशन लिमिटेड, ये रेलाइनस ग्रूप से रेलेटेड है, ये रेलाइनस ग्रूप की कम्पनी है, मुद्रा एक और विग्यापन एजंसी मेरे माइड में आती है O&M, यानि ओगिले and Mother Limited, ये विग्यापन एजंसी है, जिनके बारे में हमें पढ़ने को भी मिलता है, आगे विग्यापन एजंसी होती क्या है, विग्यापन एजंसी या एड एजंसी, एक ऐसी सेवाओं का व्यापार होता है ये जिसमें ग्राहकों के लिए विग्यापन बनाना, उन्हें समहलना, विग्यापन एजंसी विग्यापन व्यवसाय से जुड़े लोगों का समूह होता है, एक संगठन होता है, जिसमें विग्यापन एजंसी, विग्यापन एजंसी क्या करती है, एक विशेश प्रतिभ जो विशेश प्रत्वया वाले कुशल यानि दक्ष जो विशेश अग्या होते हैं उनका एक संगठन बना लेती है और उसी को हम नाम दे देते हैं विज्यापन एजेंसी विज्यापन एजेंसी विज्यापन और वहीं हम विज्यापन छपवाने जाते हैं विज्यापन जब ह इजनसी में जाना होता है विज्ऑपन का उद्धेश्य के बारे में बात करते हैं विज्ज्ज्थे बाते हैं सबसे पहले मुझे इसी से ही यद आता है कि मिलायस की paint नियुक किया गया था पोस्टर के रूप में मिलायस की पेंटिंग को पोस्टर की रूप में प्रियोग किया गया था 1870 में इस तरह का कॉशन आया था एक बार एक्जाम में कि सबसे पहले किसकी पेंटिंग को पोस्टर की रूप में प्रियोग किया गया अभी मैं आपसे मुद्रण के बारे मैं बात कर रही थी, जब ये मुद्रण 1440 में जब जोहिन गुटेनबर्ग ने मुद्रण स्टार्ट कर दिया था, तो इसी हो गया था किसी चीद को प्रिंट करना, तो इसाई मिशन निरियों ने, यानि इसाई जो मिशनर ये थे, इसाई अपने धर्म के प्रचार के लिए भारत में गोवा में पहली मुद्रण मशीन लगाई थी, उन्होंने 1556 में, इसाई मिशनरियों ने अपने धर्म के प्रचार के लिए, वो भारत में अपनी अपनी गोवा में पहली मुद्रण मशीन लगाई, अब इस तरह का कॉशन आता ह एक्जाम में कि पहली मुद्रण मशीन कहां लगाई गई, किस से रिलेटिड थी, तो गोवा में लगाई गई थी और ईसाई धर्म से रिलेटिड थी, ईसाई मिशनरियों ने लगाई थी अपने धर्म के प्रचार के लिए 1556 में, तो ये थी हमारी विज्यापन एजेंसी, झाल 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 झाल